सीएम बोले बेहनों की कोई भी योजना बंद नहीं होगी सागर में कहा एमपी में जहां भगवान राम कृष्ण ने चरन रखे वहां तीर्थ बनाएंगे नमस्कार आप देख रहे हैं दाखबरदार नियूस तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुक और बड़ी खबर पर मदर परदेश में जहां जहां भगवान राम और कृष्ट ने अपने चरण रखे हैं उन स्थानों को तीर्थ बनाये जाएगा यह काम हमारी सरकार करेगी यह बिलहरान में नारी शक्ती वंदन कारिक्रम में शामिल हुए कॉंगरेस वाले कहते थे कि लाडली लक्ष्मी योजना के वल चुनाव तक रहेगी बाद में बंद हो जाएगी पैसा नहीं है इतने पैसे कहां से लाओगे हमने तब भी कहा था और आज भी कह रहे हैं कि जूट बोलना भाजपावालों की पहचान नहीं है लाडली लक्ष्मी योजना ना तब बंद हुई है और ना ही आज बंद हुई ना अगले चुनाव तक बंद होगी बहनों के लिए सभी योजनाएं जारी रहेंगी उन्होंने कहा हमारी संस्कृती जीओ और जीने दो की है यह सभी को प्यार करना सिखाती है इसलिए दूसरे देश भी हमारी ओर देखते हैं बिलहरा के कारिक्रम के बाद मुछी मंतरी गुना के लिए रवाना हुए मंतरी राजपूत बोले कमलनाथ का जूट किसी को रास नहीं आया मंतरी गोविंद सिंग राजपूत ने मंच सेपूर मुक्य मंतरी कमलनाथ पर निशान साथा उन्होंने कहा कि विदान सबाद चुनाफ की समय मुक्य मंतरी के दाविदार कमलनाथ ने कहा था कि हम भी लाटली बेहनाओ को पैसा देंगे लेकिन उनका जूट किसी को रास नहीं आया महिलाओं ने दोनों हातों से हमें वोट दिया है कॉंग्रेस सरकार खत्म कमलनाथ खत्म आज मदर प्रदेश में भाजपा की सरकार बनी है तो उसमें सबसे बड़ा योगदन हमारी बेहनों का है खबरों में अब तक कि लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार दिखते रहिए दख़बरदार नियूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट ता मांटेन कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर बाइस सुहागी बाइपास